नमस्कार फ्रेंड्स, आज आपका Typing Lesson 5 है। लेसन 4 तक हमने होम रो की A S D F, semicolon L K J और दोनों इंडेक्स फिंगर की बाजू वाली की जी और एच का यूज़ कैसे करना है वो सीख लिया है। आज के लेसन में हमें राइट हैंड की पिंकी फिंगर से सेमीकोलन की के अलावा एपोस्ट्रोफी की का यूज़ कैसे करना है वो सीखेंगे। लेसन स्टार्ट करने से पहले मैं मेरे सभी व्यूअर्स फ्रेंड्स को thanks कहना चाहूँगा कि आपने मेरे Typing Lessons को देखकर टाइपिंग सीखना शुरू कर दिया है। फ्रेंड्स, आपने टाइपिंग सीखने का एक बहुत ही अच्छा डिसीज़न लिया है क्योंकि फ्यूचर में आपको ये टाइपिंग स्किल बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। आपका आज का एक सही कदम आपके बेहतर फ्यूचर को डेवलप कर सकता है। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। अब हम लेसन 5 स्टार्ट करते हैं। आपको हमेशा की तरह होम रो में हमारे दोनों हाथों की बेसिक पोजीशन ले लेनी है। अब हमें राइट हैंड की पिंकी फिंगर्स का यूज़ करके सेमीकोलन की की राइट साइड वाली एपोस्ट्रोफी की को प्रेस करने की प्रैक्टिस करनी है। आपको करना क्या है, पिंकी फिंगर से एपोस्ट्रोफी की को प्रेस करके तुरंत पिंकी फिंगर को सेमीकोलन की पर वापस ले आना है। आज के लेसन 5 में आपको कोई लेसन प्रैक्टिस नहीं करनी है, सिर्फ एक्सरसाइज करके ही एपोस्ट्रोफी की को प्रेस करने की प्रैक्टिस करनी है। लेसन 5 की ये एक्सरसाइज आपको हर रोज़ आधा घंटा लगातार 7 दिन तक करते रहना है। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ही बेहतर रहेगा। फ्रेंड्स, स्पीड की चिंता अभी ना करें, आपकी Typing Speed अपने आप आ जाएगी। अभी आप करेक्ट की को प्रेस करने पर ही अपना फोकस करें। आज के लेसन में बस इतना ही। मेरा आज का लेसन आपको यूज़फुल लगा हो तो लाइक और शेयर करें और मेरे सारे लेसन्स कंप्लीट करने के लिए मेरी चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब करें। मिलते हैं लेसन 6 के साथ। अपना ख्याल रखें। जय हिंद।